हाई अवरिवान वेलकम बैक तो मैं चैनल आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपनी आइस पर बोल्ड विंग टायलाइनर कैसे अपलाई कर सकते हो वीडियो में जाने से पहले मैं आपको बोलना चाहूंगी अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिये और इस वीडियो को लाइक है शेयर करें So let's get started जब हम लाइनर अपलाई करते हैं उससे पहले हमें लाइनर डायरेक्ली ऐसे लगानी लेना है हमें इसमें से जो टीप में जो एक्सेस होता है उसे ऐसे रिमूफ कर लेना है कुछ इस तरीके से वरना अगर आप डैरेक्ली अपलाई करते हो तो वो आपके आइस पर डैरेक्ली मोटा लग जाएगा जिससे आपका लाइनर खराब हो सकता है सबसे पहले मैं अपनी ओर्टर वी से एक विंग क्रियेट कर लूँगी और उसे अपनी मिड औप आइलेट पर जोइंट करूँगी और उसके बाद अपनी इनर वी से मैं एक पतला सा लाइनर ड्रॉ करते हुए अपनी ओर्टर वी से जोइंट करूँगी इनर वी से हमें पतला सा लाइनर ड्रॉ करते हुए और वी की तरफ जाना है और इसे मैं अपने लैश लाइन के क्लोस क्लोस अच्छे से अपलाई कर लूँगी कुछ इस तरीके से सो गाइस मैंने अपनी दूसरी आइस भी कम्प्रीट कर ली है और इस इस मैं फाइनल फिनिश लूग सो गाइस अगर आपको मेरा यह बोल्ट विंग टाइलाइनर पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए रेड कलर के बटन को प्रेस करके और उसके निचे जो बेल बटन होगा उसे भी हिट कर दीजिए ताके मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें बाई I will see you in my next video